IBPS PO mains examination 30 नवंबर को आपका एग्जामिनेशन होने वाला है और इस सेशन में आज लगभग 25 दिन पहले मैं आपको बता रहा हूं कि पिछले दो साल में quantitative aptitude ने किस तरीके से बिहेव किया था। तो कंप्लीट सेशन को देखिएगा। हमेशा आपकी शिकायत होती है कि मैं पाँच दिन पहले या सात दिन पहले ये सेशन देता हूँ, तो इस बार मैं आपको काफी समय पहले ये सारी के सारी चीजें बता रहा हूँ, तो आप अच्छे से प्लान कर सकते हो। जितनी भी चीजें आपने सीखी हुई है उन सारी की सारी चीजों को रिकॉल कर सकते हो, सारी चीजों को प्रैक्टिस कर सकते हो। और क्वांट सेक्शन में, स्पेशली क्वांट सेक्शन में, क्योंकि काफी डिफिकल्ट आता है ना quant section IBPS PO examination में, तो इसको बहुत अच्छे से आप तैयार कर सकते हो। सो, दो साल का डिस्कस करने वाला हूँ, 2022 का भी, 2023 का भी, और 2024 में कैसा आ सकता है उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। तो सेशन को कंप्लीट देखना है और सेशन को अभी से लाइक कर दो अगर आप चाहते हो रीजनिंग का एनालिसिस भी, क्योंकि रीजनिंग ने भी थोड़ा रंग रूप बदला था पिछले दो सालों में। 2022 में कुछ अलग तरीके का था, 2023 में कुछ अलग तरीके से पूछा गया था, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे कैसे टारगेट कर सकते हो सारी चीजें। बट फिलहाल इस सेशन में हम स्टार्ट करते हैं क्वांट सेक्शन को, और 2022 और 2023 दोनों एग्जामिनेशन को समझने वाले हैं कि किस तरीके से एग्जामिनेशन में सवाल पूछे गए थे और इन सारे सवालों के आसपास 2024 में क्या एक्सपेक्टेशन है, कैसे अप्रोच करना है सारी चीजें। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को एक चीज बता देना चाहता हूं कि इस बार एसबीआई क्लर्क एग्जामिनेशन के लिए हमारी तैयारी बहुत स्ट्रांग हो रही है। इस बार आ, मैंने पूरा का पूरा फोकस किया हुआ है एसबीआई क्लर्क एग्जामिनेशन के ऊपर, और एसबीआई क्लर्क एग्जामिनेशन के लिए डेली प्रैक्टिस पीडीएफ आता है। एक तो डेली प्रैक्टिस पीडीएफ में दे रहा हूं आपको, जिसमें 35 क्वेश्चंस तो होते हैं प्री एग्जाम के और 15 क्वेश्चंस होते हैं मेंस एग्जाम के। तो ये तो क्वांट का आपका चल रहा है प्रैक्टिस पीडीएफ रेगुलर मिल रहा है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे। और इसके साथ साथ में रीजनिंग के और इंग्लिश लैंग्वेज के हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन के पीडीएफ मिल रहे हैं टॉपिक वाइज। ये आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज्वाइन कर लीजिएगा। जितनी भी पीडीएफ अभी तक मैं शेयर कर चुका हूँ सारी पीडीएफ्स को एक्सेस करो और प्रैक्टिस करो, बहुत बढ़िया। रियल एग्जामिनेशन वाले क्वेश्चंस दे रहा हूँ, तो आपकी तैयारी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। अब वापस आ जाते हैं 2022 और 2023 के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ क्या फर्क है 2022 और 2023 में, है ना। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट आप लगा सकते हो, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि मेंस एग्जामिनेशन में सवाल पूछने का तरीका क्या होता है एग्जामिनर का। देखो अगर मैं बात करूँ ना 2022 की, तो 2022 का जो पेपर था ना क्वांट सेक्शन का, वो बहुत डिफिकल्ट था। इसको मैं वेरी डिफिकल्ट कह सकता हूँ यहाँ पे। जिस साल मैंने क्वालिफाई किया था IBPS PO एग्जामिनेशन, उस समय पे क्वेश्चन पेपर जो था ना वो काफी डिफिकल्ट आया था। लेकिन 2023 में जब पेपर देखा गया तो वो डिफिकल्ट ही था, मतलब वेरी डिफिकल्ट नहीं कह सकते उसको, मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल की तरफ गया था। और 2023 में अच्छा खासा स्कोर गया था काफी सारे कैंडिडेट्स ने भी। तो यहां पर तो स्कोर हुआ था, 2022 में स्कोर नहीं हुआ था। 2024 में फिर से हो सकता है कि क्वांट सेक्शन आपको रेस्ट्रिक्ट करने का काम करे, रोकने का काम करे, या हो सकता है कि वो फिर से 2023 की तरीके से आपको पुश कर दे कि चलो भाई यहाँ पे नंबर निकाल के ले जाओ आप। तो एग्जामिनर के मोड के ऊपर है भाई, पांच चार सब्जेक्ट होते हैं, चारों सब्जेक्ट में से एग्जामिनर किसी भी सब्जेक्ट को मुश्किल बना सकते हैं। लेकिन दो सालों में समझते हैं कि क्या कुछ पूछा गया था। सबसे पहले वन लाइनर्स वाले हिस्से को समझेंगे, क्योंकि वन लाइनर्स वाला हिस्सा हम टारगेट करने की कोशिश करते हैं कि हमें एग्जामिनेशन में मिल जाए तो हम उसको टारगेट कर लें। अप्रॉक्सीमेशन नहीं है, अप्रॉक्सीमेशन के चक्कर में मत रह जाइएगा। पीओ का पेपर है, क्लर्क का पेपर नहीं है। क्लर्क के मेंस के पेपर होते हैं या फिर आरआरबीज के जो मेंस के पेपर होते हैं उसमें अप्रॉक्सीमेशन मिल जाता है, लेकिन IBPS PO एसबीआई पीओ में अप्रॉक्सीमेशन थोड़े चांसेस कम रहते हैं। आ जाएगा नो डाउट आ भी सकता है, लेकिन चांसेस थोड़े से कम रहते हैं। 2022 2023 में बिल्कुल नहीं मिला है। तो वन लाइनर्स वाला जो हिस्सा है 2022 में, वो ये वाला हिस्सा है रॉन्ग number series और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, गॉट इट। और 2023 में अगर मैं बात करूं तो number series आपको देखने को मिल रहा है, और एक सवाल क्वाड्रेटिक इक्वेशन का भी देखने को मिला था, इक्का दुक्का सवाल थे क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, बट उतना डिफिकल्ट क्वेश्चन पेपर नहीं था। ये स्कोरिंग एरिया जिसे हम कह सकते हैं कि भाई बाकी पूरा का पूरा पेपर आपका बहुत डिफिकल्ट है, मान लो डीआईएस डिकोड नहीं हो रही, डेटा सफिशिएंसी नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है सर, बाकी समझ ही नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, तो ये वो हिस्सा था जिसमें आपको स्कोर करना चाहिए था। और 2022 में यही वो हिस्सा है जिसको स्कोर करके सारे के सारे बच्चों ने क्वालिफिकेशन लिया था। काफी सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ number series क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सवाल बनाए थे और कुछ नहीं बनाया, स्टिल वो क्वालिफाई कर गए थे मेंस एग्जामिनेशन में, इंटरव्यू में बैठे थे और फाइनल सिलेक्शन लेके आज जॉब कर रहे हैं। तो ये वाला हिस्सा मिल रहा है आपको, थोड़ा पांच से छह नंबर का हिस्सा मिल रहा है। थोड़ा यूनिकनेस है क्या सवालों में, मैं आपको बताता हूँ। जैसे रॉन्ग number series है तो वो वेरिएबल बेस्ड है। वेरिएबल बेस्ड का मतलब समझते हो, मतलब डायरेक्ट ऐसा नहीं है कि भाई प्री में जैसा सवाल आता है वैसा आपको दे दिया जाएगा, नहीं, वैसा सवाल नहीं था। मेंस एग्जामिनेशन में क्या होता है कि जो डेटा मिसिंग होता है वो भी वेरिएबल में होता है। रॉन्ग number series है ना, तो उसमें भी वेरिएबल का यूज किया जाता है, सीरीज में वेरिएबल का यूज किया जाता है। मैं आपको करवा चुका हूँ ऑलरेडी, जो क्रैश कोर्स करवाया था उसमें मैंने आपको बता दिया था कि कैसे सवाल जो है वो रॉन्ग number series से बन रहे हैं फिलहाल। क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी मैंने आपको करवा दिया था, तो वो भी आप देख लेना। तो ये थोड़ा सा स्कोरिंग हिस्सा था जिसको आप स्कोर कर सकते थे। नो डाउट ये भी बहुत टाइम कंज्यूमिंग था। 2022 में ये वाला जो हिस्सा है इसने भी काफी समय किल किया था एग्जामिनेशन में। ऐसा नहीं था कि वन लाइनर्स है तो लो आओ और नंबर ले जाओ ना, ये प्रॉपर जैसे प्री में आप डीआई सॉल्व करते हो, अर्थमेटिक सॉल्व करते हो ना, वैसे सॉल्व करना पड़ रहा था इनको, बहुत मेहनत लग रही थी। तो कैलकुलेटिव था पेपर, बहुत अच्छा पेपर था और कैलकुलेटिव था वन लाइनर्स वाला हिस्सा भी। यहाँ पे सिंपल सा सवाल था, दो तो क्वेश्चन के दो सेट पूछे गए थे आपसे। सिंपल जैसा कि प्री एग्जाम में होता है ना, वैसे तीन तीन सीरीज आपको दी गई थी, दो दो सीरीज आपको दी गई थी और उनकी कंडीशन के ऊपर बेस्ड था कि भाई आपसे सीरीज पूछी जा रही है, मिसिंग टर्म, आपको एक मिसिंग टर्म ढूंढना है और मिसिंग टर्म के बारे में कुछ तीन कंडीशन दी जा रही थी कि कौन सा फॉलो करेगा कौन सा फॉलो नहीं करेगा। तो यहाँ पर इतना मुश्किल सवाल नहीं पूछा गया था, लगभग प्री के जैसा था, थोड़ा सा उसको लेवल बढ़ा के दिया हुआ था कि थोड़ा समय लगे यहाँ पे बस, लेकिन उसके जितना समय इसने नहीं लिया 2023 में। देन उसके बाद में अरिथमेटिक 2022 में लगभग पांच से छह सवाल थे, यहाँ पर भी लगभग चार से पांच सवाल पूछे गए थे, लेकिन 2022 में तो सीधे सीधे सवाल थे अर्थमेटिक के, मतलब अर्थमेटिक के क्वेश्चन आप बना सकते थे। लेकिन 2023 में जो अर्थमेटिक पूछने का तरीका था वो थोड़ा सा अलग था, वो कंडीशन बेस्ड था कि एक वेरिएबल आपको दिया हुआ है, वेरिएबल आपको फाइंड करना है, उसकी तीन कंडीशन दे दी, कौन सी कंडीशन फॉलो करती है।
फर्स्ट एंड सेकंड फॉलो करेगी, फर्स्ट एंड थर्ड फॉलो करेगा, इस तरीके से ओनली फर्स्ट फॉलो करेगा। देखे ना आपने सवाल, तो वैसे जो सवाल है वो पूछे गए थे अर्थमेटिक में। सो अर्थमेटिक क्वेश्चन है, सॉल्व करना है और उसको रिलेट करना है। तो यानी कि एग्जामिनेशन में ऐसा नहीं था कि आपने आंसर निकाल लिया तो आपका काम हो गया, ये तो प्री एग्जाम में होता है। मेंस एग्जाम में अर्थमेटिक को सॉल्व भी करना है और जो आंसर आएगा ना उसको रिलेट भी करना है उन ऑप्शंस के साथ में। तो एक्स्ट्रा टाइम आपका किल करने की कोशिश की जाती है मेंस के पेपर में, ठीक है। इस बात का आपको स्पेशली ध्यान रखना है, थोड़ा क्विक होना पड़ेगा अर्थमेटिक वाले पार्ट में भी, ठीक है। दोनों में है अर्थमेटिक, ऑब्वियसली विदाउट वेरिएबल नहीं है, भूल जाओ। अगर आप ये सोच रहे हो मुझे विदाउट वेरिएबल का सवाल मिल जाएगा मेंस के पेपर में IBPS PO में, गलत सोच रहे हो, उम्मीद छोड़ दो, ठीक है। सोचना ही नहीं है विदाउट वेरिएबल का, क्योंकि है ही नहीं। सोचे सोचते तो हम तब है ना जब पिछले सालों में देखा गया हो, है ही नहीं यहाँ पे वेरिएबल वाले सारे के सारे सवाल है। तो अरिथमेटिक पूरा का पूरा वेरिएबल वाला आएगा। कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होने चाहिए इन सवालों को बनाने के लिए। कॉन्सेप्ट के ऊपर सवाल आते हैं, ट्रिक्स वगैरह भूल जाओ, ट्रिक्स वगैरह मेंस के पेपर में मतलब इतनी सी भी नहीं लगेगी आपको, लगेगी यार एक सवाल तो हो गया, नहीं, ये पूरे कॉन्सेप्ट के ऊपर होंगे, वेरिएबल होगा, सॉल्व करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये हिस्सा हो गया आपका अरिथमेटिक का। अब हम आ जाते हैं डीआईज के ऊपर। अब जो 2022 की डीआईज थी वो समझ लेते हैं। 2022 में एक डबल पाई चार्ट आपसे पूछा गया था जिसमें प्लेयर और स्ट्राइक रेट के ऊपर बेस्ड था। कुछ प्लेयर हैं, गेम खेलते हैं, उनकी स्ट्राइक रेट अलग अलग हो जाती है, इसके ऊपर एक बेस्ड था, काफी अच्छा था, डिकोड ही नहीं हुआ काफी सारे बच्चों से, तो वो तरीका समझ नहीं आया कि डीआई कहना क्या चाहता है। ऐसा हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पे आके मैं कुछ भी बोल रहा हूँ, नहीं, 2022 के मेंस वाले बच्चों से बात करना, उनसे डेटा डिकोड ही नहीं हो पाया था, क्योंकि ऐसा पहले कभी किया नहीं था, थोड़ा नया पैटर्न जो था एग्जाम ने रख दिया। पाई चार्ट में भी वेरिएबल डाला हुआ है और यहाँ पे भी स्ट्राइक रेट वगैरह दिया हुआ है, तो बहुत रिलेट करने की कोशिश की, लेकिन स्टिल वो नहीं हो पा रहा था। कुछ कैंडिडेट्स ने बना भी दिया था सवाल, है ना, ऐसा नहीं कि सबसे नहीं बना था, कुछ ने बनाया भी था सवाल, लेकिन उनका समय बहुत लग गया यहाँ पे। तो यही तो खेल है मेंस में, समय भी लग रहा है और सवाल भी बनाना है, समय भी कम लगना चाहिए और सवाल भी बनना चाहिए, यही तो टेस्ट है आपका। एक बोट एंड स्ट्रीम के ऊपर डीआई था, और देखो यहाँ देखोगे तो टाइम एंड वर्क के ऊपर डीआई है। छोड़ लो अर्थमेटिक, कि बिना अर्थमेटिक के पास हो जाएंगे क्या सर लोग। टाइम एंड वर्क के ऊपर बेस्ड डीआई है, बोट एंड स्ट्रीम के ऊपर बेस्ड एक डीआई है, कल को मिक्सचर एलिगेशन के ऊपर आ जाएगा एक डीआई, परसों प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर आ जाएगा एक डीआई। तो अर्थमेटिक बेस्ड डीआईज IBPS PO में, एसबीआई पीओ में पूछे जाती है। यही ऐसा एग्जामिनेशन है जिसमें अर्थमेटिक बेस्ड डीआई आता है, बाकी सब में सीधा सीधा सवाल आता है कि लाइन चार्ट पूछ लिया, बार ग्राफ पूछ लिया, पाई चार्ट पूछ लिया, ना, यही सब टेबल वाला डीआई पूछ लिया। लेकिन इन एग्जामिनेशन में एक्सपेरिमेंट होता है, IBPS PO में, एसबीआई पीओ में एक्सपेरिमेंट होता है, बहुत अच्छे से एक्सपेरिमेंट होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद में एक टेबल बेस्ड डीआई है, पोएम के ऊपर और स्टोरी के ऊपर बेस्ड है। ये वाला तो मैंने करवाया भी था आपको, जो हमने एक अभी सीरीज किया था ना क्रैश कोर्स वाला, उसमें अगर आप टेबल बेस्ड वाला मेरा क्लास देखोगे ना तो उसमें मैंने आपको करवाया था एक पोएम का और स्टोरी का। तो सवाल बहुत मुश्किल नहीं था, थोड़ा सा क्यूमुलेटिव डेटा के साथ में था, ऑब्वियसली वेरिएबल भी था और उसके साथ में जो डेटा था ना वो क्यूमुलेटिव डेटा था, तो ये सवाल को थोड़ा सा मुश्किल बना रहा था, लेकिन अगर आपके अप्रोचेज अच्छे हैं तो आप निकाल के ले जाओगे सवाल को आराम से।
मतलब ये भी परेशान कर रहा है अर्थमेटिक बेस्ड डीआई, इसमें वेरिएबल भी है और क्यूमुलेटिव डेटा भी है, तो ये भी आपका समय किल करेगा। गॉट इट? यानी कि डीआईज की डिकोडिंग बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए आपकी, डीआईज को डिकोड करना आना चाहिए और बहुत तगड़े तरीके से आना चाहिए कि किसी भी तरीके से एग्जामिनेशन में आ जाए, हम तैयार हैं डीआईज को डिकोड करने के लिए। डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन थे लगभग चार से पांच सवाल, सारे वेरिएबल्स के साथ में है, पूरा का पूरा पेपर वेरिएबल से भरा हुआ है, एक भी सवाल ऐसा नहीं है जो विदाउट वेरिएबल हो, ठीक है। सो पूरे पेपर में विदाउट वेरिएबल की एक्सपेक्टेशन जीरो रखनी है कि आपको ऐसा लगे कि बिना बिना वेरिएबल के सवाल आ जाएंगे, नहीं आएंगे। पूरा का पूरा पेपर भरा हुआ है वेरिएबल्स के साथ में, बहुत मुश्किल पेपर है, वेरी डिफिकल्ट पेपर। IBPS PO के इतिहास का सबसे मुश्किल पेपर था ये 2022 वाला। बड़ी मुश्किल से पांच नंबर आठ नंबर निकल के आए, बड़ी मुश्किल से, है ना, इस लेवल का पेपर था ये। उसमें भी पांच नंबर में भी यही दोनों टॉपिक कर पाए, इनमें तो फंस गए बच्चे सारे के सारे। और तरीका भी यही है, जब पेपर मुश्किल आ रहा है तो फिर करना ही क्यों अटेम्प्ट, हम ये करके निकल जाएंगे ना। इस तरीके से आपको फ्लेक्सिबिलिटी भी रखनी है कि भाई पेपर मुश्किल है तो कैसे मुझे अटेम्प्ट करना है। 2023 में बात करें तो लाइन ग्राफ था, लाइन चार्ट था, variable based obviously, table based था, ये भी वेरिएबल बेस्ड था। पाई चार्ट था जिसमें परसेंटेज दिया हुआ था और वेरिएबल पर्सन मतलब परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन था, वेरिएबल के साथ में था, बट सिंगल पाई चार्ट है, टेबल बेस्ड वाला वेरिएबल वाला था, लेकिन बहुत मुश्किल सवाल नहीं थे, रिलेट कर पा रहे थे आराम से, आराम से रिलेट कर पा रहे थे। यहाँ पर आराम से बच्चों ने 18 प्लस नंबर निकाले थे पिछले साल, मतलब जो सेलेक्ट हुए उनकी बात कर रहा हूं मैं, जिन्होंने अच्छा खासा आ, मतलब पढ़ाई करके गए थे, ठीक ठाक तैयारी थी उनकी IBPS PO की, 17-18 नंबर लगभग सबने निकाले थे इस वाले पेपर में। पिछले साल का आप टेस्ट कर लेना, लगभग सबके स्टूडेंट्स के मिल जाएंगे, किसी किसी ने तो 25 प्लस भी अटेम्प्ट कर दिए थे, उनके 25-25 नंबर भी है। तो ये वाला केवल और केवल आपका टाइम जो है वो टेस्ट कर रहा था कि आप समय में कितने सवाल बना पाओगे। वेरिएबल था पूरा पेपर में, लेकिन समय की डिमांड अलग थी कि आप फटाफट फटाफट सॉल्व कर दो, बहुत मुश्किल पेपर नहीं है। ये सवाल जो था, ये पेपर जो था, ये पेपर आपसे अटेम्प्ट की डिमांड नहीं कर रहा था, ये आपकी नॉलेज की डिमांड कर रहा था कि आप कौन से सवालों को उठाते हो, पहली चीज कौन से डीआई को पिक कर रहे हो और उस डीआई को सॉल्व कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, कि आप उठा रहे हो, छोड़ रहे हो, उठा रहे हो, छोड़ रहे हो, उठा रहे हो, छोड़ रहे हो, समय खत्म, ये लोग कुछ भी नहीं कर पाए। यही हुआ था 2022 में। तो इससे बढ़िया क्या है, कोई एक आधा सवाल, मतलब एक डुएबल डीआई उठाओ और अपना समय दो उसमें, 10 मिनट 15 मिनट लग जाते हैं एक डीआई को सॉल्व करने में, मेंस का पेपर है तो उसके ऊपर रुको, उसको सॉल्व करो अगर बन रहा है तो। अगर नहीं बन रहा है, समझ नहीं आ रहा तो फिर तो स्विच करना ही है, फिर तो कोई और ऑप्शन ही नहीं है। लेकिन बहुत ज्यादा भागना नहीं है सारे के सारे टॉपिक्स के पीछे, है ना। मेंस एग्जामिनेशन में सब कुछ अटेम्प्ट नहीं करना होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सारी चीजें अटेम्प्ट नहीं करनी होती है मेंस एग्जामिनेशन में। आपको मेंस एग्जामिनेशन में सिर्फ वो अटेम्प्ट करना है जो आपको आता है, जो आपको टॉपिक आता है। प्री में तो फिर भी बहुत तेज भागने की लड़ाई होती है, लेकिन मेंस में नहीं होती है बहुत तेज या बहुत ज्यादा भागने की लड़ाई, नहीं। यहाँ पर उन्हीं टॉपिक्स को उठाओ जो आपके स्ट्रांग है, डीआई वही उठाओ जो आपको डुएबल लगता है, बाकी चीजों में हाथ डालना ही नहीं है, है ना। और कई बार ऐसा होता है ना कि एक ही डीआई किया है सर मैंने तो, और मेरे तो पंद्रह मिनट हो गई, अब वो भागता है कैंडिडेट कि मैं बाकी सारा कुछ कर लूँ, नहीं करना है बाकी सारा कुछ, सारा पेपर नहीं करना होता है मेंस में, वही सवाल करने जो आपके आपको डुएबल लगते हैं। हाँ, एक डीआई मैंने बनाया, अच्छा है, एक और डीआई मैंने बना लिया, बहुत अच्छा है। मिसलेनियस सवाल में मैंने number series निकाला, मेरे लगभग अठारह बीस नंबर के आसपास बन रहा है, बहुत तगड़ा पेपर हो गया है। इस लेवल का पेपर अगर आपको मिल जाता है तो कोशिश कीजिएगा कि सात से आठ मिनिमम आपके अटेम्प्ट हो जाए। ऐसे पेपर में वन लाइनर्स वाला हिस्सा जो है ना उसको टारगेट करना होता है, और ऐसे पेपर में आप पूरा कर सकते हो, मतलब ऐसे पेपर में आप उन सारे सवालों को उठा सकते हो जो आपको आते हैं। डीआईज भी उठा सकते हो, डेटा सफिशिएंसी भी उठा सकते हो, क्यू वन क्यू टू भी उठा सकते हो, लेकिन वो भी वेरिएबल बेस्ड है, ठीक है। तो बैंक एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना है, वेरिएबल बेस्ड सवालों के साथ में दोस्ती करनी पड़ेगी। क्या समझ में आया इस पूरे के पूरे वीडियो से, वो डिस्कस कर लेते हैं एक बार फटाफट से। पहली चीज ये कि क्वेश्चन पेपर मुश्किल हो सकता है दो हज़ार बाईस की तरह, दो हज़ार तेईस की तरह थोड़ा सा लो भी हो सकता है। सबसे पहला हिस्सा वन लाइनर्स वाला अगर मिलता है, number series ज्यादातर चांसेस है, और उसके साथ में क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो खत्म करना है इनको सबसे पहले। अप्रॉक्सीमेशन simplification नहीं आने वाला है, ज्यादा उम्मीद करना मत। वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस ट्राई करो जितना हो सकता है number series में, जितना हो सकता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। स्पेशली क्वाड्रेटिक इक्वेशन में थोड़ा वैरायटी लेके आना अपने प्रैक्टिस वाले सवालों में, और number series लगभग प्री वाले सवाल है उसमें वेरिएबल्स को ऐड कर देना, है ना, वो मल्टीपल number series देंगे आपको, समय किल करने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हो गया आपका वन लाइन्स वाला हिस्सा। अर्थमेटिक वाला पार्ट, अगर आपको अर्थमेटिक वाले पार्ट में अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, अभी भी आपको ऐसा लगता है कि यार अर्थमेटिक मुझसे नहीं हो पाता है, मैं कितना भी कोशिश कर लूँ, वो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में भी मैंने नहीं किया, वहां पे भी डीआई किया और वन लाइनर्स वाला हिस्सा किया है, तो आप यहाँ पे भी डीआई के प्रैक्टिस कीजिएगा आने वाले टाइम पे, ठीक है। अभी आपके पास में लगभग पच्चीस दिन के आसपास है, आज पांच तारीख हो गई है, तो लगभग चौबीस दिन के आसपास है, तो ज्यादा से ज्यादा डीआई की आपको प्रैक्टिस रखनी है। और अर्थमेटिक के दो तीन टॉपिक तो स्ट्रॉन्ग करके जाना है यार, है ना, वो तो करना है आपको। क्यू वन क्यू टू भी अर्थमेटिक बेस्ड ही होता है लगभग, है ना, कई बार इसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी आ जाता है, कई बार number series भी आ जाता है, लेकिन आपको ना स्ट्रॉन्ग करना होगा। अर्थमेटिक के दो तीन टॉपिक कम से कम एटलीस्ट करके जाएगा तैयार, जो काफी अच्छे हों आपके। बाकी डीआईज पे ज्यादा फोकस करो, पूरा का पूरा पेपर ही डीआई का है, नाम ही data interpretation है। यहाँ पे भी आप देखोगे डीआईज डीआईज नजर आ रही है, यहाँ पे भी आप देखोगे तो डीआईज डीआईज नजर आ रही है। डीआई का बहुत बड़ा हिस्सा है, डीआई प्रैक्टिस रेगुलर करते रहना। और अगले चौबीस दिनों में दो सौ चालीस मेंस लेवल की डीआई बनानी है, ये टारगेट लेके चलो। एटलीस्ट दो सौ डीआईज तो आपको बनानी है मेंस लेवल की, चाहे आप मॉक में बना रहे हो, प्रैक्टिस पीडीएफ में बना रहे हो, किसी बुक से बना रहे हो, कहीं से भी बना रहे हो, एटलीस्ट दो सौ प्रैक्टिस करके जाना। उसमें बहुत वैरायटी आपको मिलेगी, बहुत नए नए पैटर्न के क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, और वो नए पैटर्न के क्वेश्चंस आपको दिमाग को खोल देंगे कि थोड़ा और भी अलग पैटर्न का सवाल दिख रहा है ना वहां पे, तो वो डिकोडिंग उस तरीके से हो जाएगी आपके, इस लेवल पे ले जाएंगे आपको वो। प्रैक्टिस सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ है जो आपको कॉन्फिडेंस दिलाएगी, उसके अलावा कोई कॉन्फिडेंस नहीं दिला सकता। आप जितनी प्रैक्टिस करोगे डीआईएस की उतना ज़्यादा रिलेट कर पाओगे अच्छे से, और जितना ज़्यादा रिलेट कर पाओगे डीआईएस के साथ में उतना आपको ईजी लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, तेईस दोनों का पेपर मैंने डिस्कस कर लिया है।
तरीका आपको ये रखना है, वन लाइनर्स, फिर उसके बाद में आपके मिसलेनियस जो भी आप करना चाहते हो, डी आई को चुन चुन के उठाना है, ठीक है। सब कुछ नहीं करना होता, ध्यान रखिएगा इस बात का, क्योंकि तीन सब्जेक्ट और भी हैं, उन तीनों सब्जेक्ट में ही परफॉर्मेंस करके आनी है। सारी ऑल ओवर परफॉर्मेंस जो होगी ना वो सिलेक्शन दिलाएगी आपको। चलिए, तो थैंक यू सो मच, फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी को सेशन अच्छा लगा होगा, तो लाइक कर दीजिएगा सेशन को। एसबीआई क्लर्क एग्जामिनेशन के लिए ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम ग्रुप हमारा, उस पर आपको सारे के सारे प्रैक्टिस पीडीएफ मिल जाते हैं, और उसके साथ में जो क्लासेस हैं एसबीआई क्लर्क की वो हो चुकी है चैनल के ऊपर, एक बार चेक कर लीजिएगा। बाकी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, क्लासेस के अपडेट वगैरह सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और किसी सब्जेक्ट के लाइक रीजनिंग का भी अगर आपको एनालिसिस चाहिए तो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं फटाफट से आपको रीजनिंग का एनालिसिस भी कर दूंगा बहुत ही जल्दी, ठीक है। इस वीडियो के ऊपर सेवन हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट होते हैं, रीजनिंग का एनालिसिस भी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। Thank you.